अगर आपकी website का spam score बढ़ गया है, बहुत सारे bad backlinks बन गए, तो disavow tool को यूज करके आप उसे कैसे कम कर सकते हैं। disavow tool में कुछ चेंजेस हुए हैं, वो क्या चेंजेस हुए हैं मैं सब बताऊंगा। पर सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं वेदांत और welcome है आपका Techno Vedant चैनल में। bad backlinks बढ़ते क्यों हैं जिससे आपका spam score increase होता है। कुछ ऐसी वेबसाइट्स होती है जो स्पैमी वेबसाइट्स होती है जिसके अंदर आप अपने बैकलिंक्स क्रिएट कर लेते हैं या फिर आपके हेटर्स क्रिएट कर लेते हैं, जिसकी वजह से आपका spam score increase हो जाता है। Spam score चेक करने के लिए बहुत सारे टूल्स आते हैं फ्री में, पर आपको ये नहीं पता लगता उन फ्री टूल्स में कि कौन सी वेबसाइट से आपको spam score मिल रहा है। जिस वेबसाइट का आप spam score चेक करना चाहते हैं, आप spam score वाले टूल में तो जाएंगे जो बिल्कुल फ्री है, वो आपको spam score चेक करके भी दे देगा। आप देखेंगे फोर परसेंट spam score है, पर ये फोर परसेंट कौन सी वेबसाइट से आ रहा है उसकी लिस्ट मुझे कहीं से भी बिल्कुल नहीं मिल रही है। ये चीज जानने के लिए फ्रेंड्स आप किसी को हायर करते हैं, पैसे देते हैं या फिर सोचते रहते हैं कि spam score की लिस्ट को कैसे चेक करें। गूगल में जाके आपने moz लिखना है, इस लिंक पे क्लिक करेंगे, डायरेक्ट वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ट्राई moz प्रो फ्री। आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये फॉर्म आएगा। फ्री में आप इसे यूज तो कर सकते हैं, पर यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कार्ड की डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी और ये थर्टी डेज तक फ्री है और उसको आप कैंसिल कर सकते हैं कभी भी। अगर ये सारी चीजें नहीं करना चाहते तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, उसके ऊपर क्लिक करके फ्री में साइन अप करेंगे और वहाँ बहुत सारे टूल्स आ जाएंगे। उसमें से आप किसी भी टूल को अगर परचेज करना चाहते हैं तो इजीली कर सकते हैं। उसका क्या बेनिफिट होगा अब आपको पता लगेगा। आपने spam score चेक कर लिया, अब आपको उसकी लिस्ट चाहिए है तो आप moz के अकाउंट में जाएंगे और वहां पे लेफ्ट साइड में लिंक रिसर्च के नीचे spam score की ऑप्शन होगी और यहाँ पे आपको अपनी या जिसकी वेबसाइट का spam score चेक करना चाहते हैं उसको आप एनालाइज करेंगे। मेरे केस में फोर परसेंट spam score है और यहाँ पे मेरे पास लिस्ट आ गई bad backlinks की कि किस किस वेबसाइट से मुझे bad backlinks मिल रहे हैं। आप देखेंगे अच्छी खासी लिस्ट है। यहाँ से आप नेक्स्ट पेज करके भी चेक कर सकते हैं कि आपको कहाँ से bad backlinks मिले हैं। अब यहाँ पे एक्सपोर्ट सीएसवी की ऑप्शन मिल रही है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। बाय डिफॉल्ट ये फर्स्ट वाली ऑप्शन पे सेट है, मैं अपनी तरफ से इसे लास्ट वाली ऑप्शन में सेट करूंगा कि कोई भी मेरा बैकलिंक मिस ना हो। और उसके बाद एक्सपोर्ट के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पर आप देखेंगे your download is in progress. ये फायदा होता है Pro Tools का कि आपके पास अच्छी खासी लिस्ट आ जाती है। फ्री के चक्कर में रहेंगे तो आपके पास लिस्ट नहीं आएगी, बस आपको आइडिया हो जाएगा कि spam score आपका कितना परसेंट है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी लिस्ट डाउनलोड हो चुकी है। सीएसवी फॉर्मेट में तो आपके पास माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होना जरूरी है। अगर आपके सिस्टम में एक्सेल नहीं है तो आप गूगल शीट्स का भी बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। गूगल शीट के लिए आपको गूगल में जाना है, ऐप्स की जो इधर ऑप्शन होती है इस पे क्लिक करेंगे, पेज को नीचे करेंगे और यहाँ पे आपको शीट्स की ऑप्शन मिल जाएगी। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्लैंक शो कर रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे फाइल्स में आपने क्लिक करना है और यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपने अपलोड पे क्लिक करना है और अपने सिस्टम में आपने जहां पे भी फाइल सेव करी है उस लिस्ट को आपने यहाँ से सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास पूरी लिस्ट आ जाएगी, जितने भी आपके bad backlinks है वो सारे यहाँ पे शो करेंगे। उसके लिए फ्रेंड्स आपने यहाँ से जो फर्स्ट वाली लिस्ट है, मतलब जो आपकी वेबसाइट की लिस्ट है, यहाँ से सबको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ से इनको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने नोटपैड ओपन करना है और जितनी भी वेबसाइट है उनकी लिस्ट यहाँ पे क्रिएट कर लेनी है, जैसे मैं कर चुका हूँ, मतलब सारी यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे और इसके बाद आपने इसे सेव करना है। सेव आप जिस नाम से भी करें, यहाँ पे मैं bad backlinks लिखूंगा और उसके बाद आपने एक चीज का ध्यान रखना है फ्रेंड्स, यहाँ पे डॉट टेक्स्ट को यूज करना है और उसके बाद यहाँ पे आपने डॉट टेक्स्ट फॉर्मेट में इसे सेव करना है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरी टीएक्सटी फॉर्मेट में पूरी लिस्ट आ गई है और यहाँ से ऊपर के जितने भी एक्स्ट्रा ये चीजें यहाँ से आप इसे डिलीट कर दे, आपके पास सिर्फ यूआरएल रहना चाहिए। अब आपके पास bad backlinks की लिस्ट आ गई है, आपको आपका Spam Score पता लग गया। अब हम गूगल का disavow tool use करेंगे। पर disavow tool use करने के लिए फ्रेंड्स आपको गूगल सर्च कंसोल के अंदर अपनी वेबसाइट को पहले से ऐड करना पड़ेगा। अगर आपने ऐड नहीं करा तो उसको ऐड कर सकते हैं। अब गूगल सर्च कंसोल को अगर आपको यूज करना नहीं आता, उसके फीचर्स नहीं पता, वेबसाइट को ऐड करना नहीं आता, तो उसको आप बहुत इजीली सीख सकते हैं। Techno Vedant चैनल में जाना है, सर्च के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सिर्फ आपने कंसोल लिख के एंटर प्रेस करना है। आप देखेंगे ये फर्स्ट वाला वीडियो है, अब तक इसे डेढ़ लाख लोग देख चुके हैं। इस वीडियो में मैंने सारी डिटेल्स में बताया कि आप गूगल सर्च कंसोल को कैसे यूज कर सकते हैं और ये सीखना भी बहुत जरूरी है फ्रेंड्स। अगर आप गूगल सर्च कंसोल के अंदर अपनी वेबसाइट को ऐड कर दोगे तो गूगल का जो disavow tool है उसके अंदर ऑटोमेटिकली आपकी वेबसाइट ऐड हो जाएगी। उसके लिए आपको गूगल में जाना है, disavow tool गूगल लिखना है। फर्स्ट लिंक देख रहे हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज में आ जाएंगे और यहाँ पे लिखा है सिलेक्ट प्रॉपर्टी और आपको अपने उसी ईमेल आईडी से लॉगिन करना है जिस ईमेल आईडी से आप गूगल सर्च कंसोल के अंदर लॉगिन करते हैं और अपनी वेबसाइट को ऐड कर रखा है। उसके बाद जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपकी काफी सारी वेबसाइट्स की लिस्ट आ जाएगी जो आपने गूगल सर्च कंसोल में ऐड करी है। अगर आपने एक ही वेबसाइट को ऐड करा है तो क्लिक करने के बाद वही वेबसाइट शो करेगी। यहाँ से मैंने अपनी वेबसाइट को सिलेक्ट करा जिसका मैं Spam Score reduce करना चाहता हूँ। यहाँ पर लिखा है डॉट टीएक्सटी फॉर्मेट, यहाँ से मैं इसे चेंज करूंगा। मैंने डॉट टेक्स्ट फॉर्मेट में इसको ऐड कर दिया था तो यहाँ से मैं ई को डिलीट कर दूंगा। अब डॉट टीएक्सटी फॉर्मेट में मेरी ये फाइल सेव हो चुकी है जो disavow tool रिकमेंड करता है। अपलोड disavow list के ऊपर मैंने क्लिक करा और यहाँ से डॉट टीएक्सटी फाइल को मैंने सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पर आप देखेंगे अपलोडिंग मेरी स्टार्ट हो गई और जैसे ही आप गूगल में अपनी disavow list को अपलोड करेंगे तो विद इन 20-25 डेज के अंदर जितने भी आपके bad backlinks थे वो रिमूव हो जाएंगे और Spam Score आपका फिर से 1% आ जाएगा। तो इस तरीके से आप Spam Score भी कम कर सकते हैं, अपने bad backlinks को भी रिमूव कर सकते हैं और disavow tool को कैसे यूज करते हैं मैंने आपको वो भी बता दिया। I hope आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और शेयर जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।